जहीं दोस्तों, very very good evening क्या हाल चाल, तो आज हमारा हुआ है CHSL का second day exam, तो कैसा रहा हमारा आज का exam उसको भी देख लेते हैं, एक बार फटापट से बताईएगा, audio video clear, क्या हम लोग live, जल्दी से एक बार बता दीजेगा, live है भी हम लोग, ओके, live now, ठीक है, अभी हम लोग I think live आ चुके हैं, एक पूरी आवाज, ठीक है, live आ चुके हैं, एक बार बता दीजेगा, audio video clear है, हाँ जी, एक बार बता दीजेगा, audio video clear है, फटापट से एक बार, पैन कहां गया भाई, पैन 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 गये रहा, चलो, ठीक है, अभी live है, done, live आ चुके हैं, अभी हम लोग, ठीक है, राज हो भी जल्दी से, राज हो फटापट से, चलो, तो आज का पेपर, मैंने सारे question फिर से एकदम लिख डाले हैं, कि क्या-क्या सवाल आज के exam में आए हैं, उन सारे सवालों के basis पर आज हम लोग करने वाले हैं, most important topic for coming exam, ये मैं रोज important topic वाली जो class कर रहा हूं, तो आपके exam में यहां से question आ रहे हैं, ठीक है, तो इनको अच्छे से याद कर लो, very good evening जी, very good evening, clear है, ओके, एक तो तुम लोग आते लेट हो, ठीक है, एक आते लेट हो और आते इतने जादा हो कि मुझे घवराट हो जाती है, समझ रहे हो, तो time से आ जाया करो, ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं, आज के इस जवर्दस सेसेशन की, ठीक है, चलो, समझते हैं, अब आज क्या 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 कैसे आए, इन सब के ओपर बात करते हैं, ठीक है, sir, do minute silence for all those who died in new mevat, बिल्कुल, बिल्कुल, यार मैं उस दिन actual में जब इन new mevat वाला problem हुई थी, ज मेरे घर से जादा दूर नहीं था वो situation, hardly 15 मिनिट दूर जो था, वो सुना चोक पड़ता था, ठीक है, तो वहाँ से फिर मैं जो है, दूसरे घर मुव वहा, चलो, शुरुवात करते हैं, आज के सेशन की, प्रणाम जी, प्रणाम, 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 आज ये वही सारे सेशन जोएन नहीं करते हो, फिर मेरा मन नहीं करते है सेशन लेने को, कि तुम लोग आते तो हो नहीं सेशन किसके लूँ, एक तो इस प्रणाम को बनाने के लिए मुझे बहुत मैनत करनी पड़ती है, सारे question ढूणने पड़ते हैं, आज पूरे paper के अंदर question आये क्या, फिर उससे related topic बनाने पड़ते हैं, फिर तुम class में नहीं आते हो, तो फिर मुझे लगता है, और मैं क्यों ही ये सब काम कर रहा हूँ, ठीक है, प्रणाम जी, प्रणाम भाई, यादव जी, प्रणाम, है ना, तु सेशन में आज आया करो, साड़े 8 पुझे का time है, तुम्हें प तो आज था CHSL का day second, तो day second के अंदर GS के paper का क्या रहा हिसाब, वो हम लोग देखते हैं, GS का paper, तो समझो जी, आज के paper में क्या-क्या सवाल हमें देखने को मिले, ठीक है, सबसे पहली चीज, सर आज के paper में भी dance, festival, musical instrument, question आये थे, तीनो-चारो shift के अंदर हमें सवाल देखने को मिले, तो पहला topic जो है, आज का वो है dance, जो बार-बार मैं बोलता हूँ, second topic है festival, again जो मैं बोलता हूँ, और तीसरा topic है musical instrument, अब इसके साथ-साथ एक जो थोड़ी सी चीज आपको याद करने हैं, कि जब आप musical instrument पढ़ोगे, तो यहाँ पर इन तीनों के साथ ना, यहाँ पर awards से relate कर रहा है बार-बार, पहली shift के अंदर भी हमने देखा था, awards से relate कर रहा है, और आज के जो shift हुई है, उसके अंदर भी awards से related question पूछ रहा है, तो यह चीज़ हम लोग याद कर लेंगे, कि dance, festival, musical, instrument, यह तीनों जो हैं, एकदम packed question है, कि exam में यहाँ से सवाल आएगा ह इसको आप छोड नहीं सकते हैं, ठीक है, यह वो वाला topic है, आज जो एक नया topic add हुआ, वो हुआ, हमने अलग-अलग देशों से क्या-क्या चीज बोरो की हुई है, यह हमने other country से politics अंदर क्या-क्या चीज बोरो की है, वो जो है question आज आया हुआ था, और यह दो shift के अंदर आज के paper में again article से सवाल आया, कल हम लोगोंने एक article पढ़ा था, article number 22, कल हमने 20 पढ़ा था आज question number 22, कल हमने DPSP के पढ़ा था, तो आज एक और सवाल आया था, article number 39D, जहाँ पर equal pay दिया जाता है, आदमियों और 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 अरत को सेम काम के लिए, ठीक है, unacademy में class कब लेता हूँ, या unacademy में class जो है, एप के उपर एक तो सुबर 9 बजे लेता हूँ, एक 4 बजे लेता हूँ, ठीक है, ये question रहा, अब आगया आजाओ, यहाँ तक समझ में आगया, यहाँ तक समझ में आया, ठीक है, लेकिन आज एक और सवाल हमें नया देखन को मिला, पॉलिटी के अंदर वो आया, amendment से related, amendment से related, जहाँ पर यह पूछा गया था, अब आप मुझे comment section में आज से करना है, 21 साल से 18 साल उमर कर दी गई, for voting की, 21 साल से 18 साल उमर कर दी गई कम, voting की किस amendment में, बताना एक बार मुझे answer, किस amendment में की गई कम, हर एक को आता है सवाल, जल्दी से बताओ, हर एक को आता है सवाल, ताबर तोर लगाओ, आब और याद करने बड़ी दिक्कत हो रहे हैं, जो चीर याद करनी है, अब क्या करें, दिक्कत है तो याद तो करने बड़ेगी, 61st amendment, 1988, 1988, यह आपको याद करना है, मैं पेजी ले ले तो हैस तो याद कर पाना जो है, थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, मेरे ले भी, देखो, आम मैं तुम्हें लिख दे रहा हूँ याँ आपके, उसके बाद एक सवाल जो आया था, वो सवाल आया था, पंडित रवीशंकर किस musical instrument से related है, पंडित रवीशंकर, तो ये पंडित रवीशंकर वाला क Congress कब formed हुई, ये इससे असान सवाल मुझे नहीं लगता, कोई examiner पूछेगा कि Indian National Congress कब बनी, इसका जबाब दीजेगा, हाँ जी, Indian National Congress की स्थापना 28 December 1885, अगर ये question आ रहा है, तो बल्ले बल्ले है, उसके बाद एक सवाल पूछा गया था, योजना से, ई शक्ति योजना, एक सवाल ये पूछा गया था, योजना से, तो योजना हमने कल भी बात की थी कि पुरानी योजना को एक बार पढ़ लीजेगा, इशक्ति योजना जो है, पूछा गया था, किस राज्य के अद्दर है, ठीक है, उसके बाद next सवाल, अब ये आप लोग खुद देखके नोन वॉयलेंस डे, ऐसा कोई सवाल हमें पता है, बिल्कुल पता है, नोन वॉयलेंस डे हम कब लोग सेलिबरेट करते हैं, भाई गांधी जेन्ति को पकड़ा दो जारा आंसर, और आंसर आ जाएगा, उसके बाद next question आया था, कि हमने parliamentary process कहां से लिया है, parliamentary provision हमने किस देश से adopt किया है, भाई हर बच्चे को बता है, parliamentary provision जो है, Britain, UK हमारा correct answer है, तो ये दो-तीन सवाल तो बिल्कुल ललू-ललू सवाल है, और एक ही shift के अंदर है, उसके बाद एक question करेंट फिर से पूछा गया था, कि T20 World Cup जीतने वाली टीम का नाम क्या है, T20 World Cup winning किस ने किया है, won by, अच sports से अच्छे खासे सवाल देखने को मिल रहे हैं, तो sports वाला आप जरूर करेंगे याद, sports वाल से मुझे लग रहा है question आ रहे हैं, अच्छे हासे आ रहे हैं, और एक-एक shift के अंदर मैं देखना हूँ, दो-दो सवाल आ रहे हैं sports के, तो एक ये, next चलते है, next हमारे पास आ है, अच्छा, आज की वेपर में, एक सवाल मैंने कल का था याद करने को, कि social reform वाला थोड़ा अच्छे इस देखके चले जाने, लेकिन आज की वेपर में जो सवाल है न, वो थोड़ा सा हट क्या है, इतना regular सवाल नहीं है, सवाल क्या है, राम क्रिशन, राम क्रिशन, परम हन्स का, real name क्या है, ये सवाल पूचा गया था, गजोधर या गजेधर, चटोपाध्य है, ये ऐसे कुछ option में दिया हुआ था, ठीक है, तो यहाँ पर ये question है, real name का, तो again, topic social reforms तो मुझे अच्छे से पढ़के जा नहीं है, कल भी मैंने कहा था, यहाँ से सवाल पूचा गय गया था, कल पूचा गया था, video remarriage, कल पूचा गया था, video remarriage, cgl में आया था, सती abolition कब आया था, ठीक है, और आज के paper में ये सवाल पूचा गया, जोगी मुझे लगा, अच्छा सवाल ये वाला, ठीक है, उसके बाद एक question आया है, census से literacy rate, literacy rate किस राज्ये की सबसे जाद है, राज्ये पूचा गया था, एक कल वाली shift के अंदर ये पूचा गया था, वो ही लिख देता हूँ, st maximum जो है, schedule, tribe, maximum की state के अंदर है, ये कल की shift में था, और दूसरी shift में पूचा है, कि 10 साल की decadal, decadal जो growth हुई है, वो कितने percent हुई है, 10 साल में यानि कितनी growth हुए, ये कल वैदिक कल्चर से पूचा गया था, कल वैदिक कल्चर से था, आज का सवाल सुनिएगा, आज का सवाल ये पूचा गया था, अवंती की राजधानी क्या है, यानि सवाल जो आया है, वो महाजनपत से आया है, वैदिक कल्चर के आसपास कही है, लेकिन नया सवाल है, ठीक तन्जोर टेंपल कल के बेपर में भी आया था तन्जोर टेंपल रिपीट ओरा kwestion कितन्जोर टेंपल फो है वह किस ने बन वाया याài डाइनेस्टीelson हो गिै। तो राज-राजा होगा, ठीक है, यह होगा एक सवाल, अच्छा, नेक्स सवाल ये पूछा गया है, कि साक्षी-मली, जो है, वो किस वेट में खेलती है, ऐसा कुछ सवाल आया था, या किसी गेम में पूछा होगा, यानि, स्पोर्ट से रिलेटिड है, ठीक है, साक्षी-मली, स अगर कोई भी डैम ही तो यह नहीं होगा तो सरदार सरवर होगा उनमे से कोई डैम पूछा गया था इनमेंसे कोई आया था तो यह चार हम लोग याद कल देंके जो नरम्रा से नेक्स्ट आजएगा, नेक्स्ट ये पूचा गया था, एशियन गेम्स में, कुल कितने पदक हम लोगों ने जीते हैं, एशियन गेम्स और 2018 पूचा गया था, कुल पदक कितने पूचे गया, 69 पदक हम लोगों ने जीते थे, ऐसा कुछ सवाल पूचा गया था, ठीक है, नेक गूमर हो गूमर तो depend upon the option क्या दिया हुआ है अब exact बच्चा नहीं बता रहे कि जूमर गूमर देख लेंगे कि राजस्थान option में था या 36 जारकंड था वो depending upon the क्या है वो exact मुझे idea भी नहीं है इसका क्योंकि बच्चा ऐसी बता रहे था कि सर ऐसा कुछ आया था ठीक है आगे सवाल ऐसे भी नहीं आ रहे कि हम नहीं कर पाएंगे हा या ना ठीक है यह सर पुरानी PDF में रिवाइस कर लें यह सारा पुरानी PDF में से है एक जैक तुम्हें बता रहे हूं पुरानी PDF से है हमारे सारे question मैं जितने भी पढ़ पा रहा हूं ठीक है फिर एक question आया था disease से क्या म बच्चे ने कैसा question याद है option तो मुझे याद भी नहीं है तो अगर तुमने disease वाला वो पिछली pdf उठागे पढ़ लिया होगा तो question बन गया होगा ठीक है next आता है एक question आया था कि हिमायू ने किस city को form किया हिमायू founded या formed कौन सी city ये सवाल आया था ठीक है जो भी मुझे लग रहे है कि नया question है लेकिन आप लोग थोड़ा बहुत देकालीन भारत का देख सकते तो सवाल आपको मिल जाएगा ठीक है next question आया था biology का cell से cell से question या था power house of the cell किसक को का जाता है एक बार answer करना sir देखो कोई बच्चा ऐसा तो नहीं जिसको ये सवाल भी नहीं आ रहा है तो biology का vitamin disease plant kingdom animal kingdom अभी touch नहीं किया गया लेकिन most probably touch किया जाएगा mitochondria होगा answer क्या होगा mitochondria अगर mitochondria पूछा जा रहा है तो याद बता देना ATP की form में energy produce होती है और Altman ने इस मुझे लग रहा बहुत जादा मुश्किल नहीं था कि मिथेनोल के द्वारा चलाए गई बस सर्विस किस राज्य में शुरू की गई थी ठीक है नितिन गड़गरी जी ने शुरू की थी में भी answer शायद बैंगलोर होगा फिर भी आप चेक कर लीजेगा ठीक है तो मुझे सत्य नारायन कोई नाम दिया था बच्चे ने इतना होता है सत्य नारायन कोई नाम दिया हो था रिलेटिड है कुच्ची पूरी से अब वो कह रहे है शायद यह तो डांस पूचा गई है यह यह पूचा गई किस यह में अवोर्ड मिला है ठीक है अगेन डांस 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 with music related with awards ये question आया हुआ है next देखते है अच्छा एक सवाल index से आ गए आज human development index के अंदर क्या चीज़ नहीं शामिल है not included क्या चीज़ शामिल नहीं है ये सवाल पूछा गया तो बच्चा कहा रहा है सर option देखके निकल जा रहा था और ऐसा नहीं थे कि option देखके नहीं बन रहा था option देखके हो जा रहा था next आएगा नीरत चोपडा से related कोई सवाल पूछा गया again related to sports नीरत चोपडा से सवाल ये पूछा गया कि diamond league में शाय थिंग कितना throw किया गया ऐसा कुछ सवाल था diamond league के अंदर कितना throw फैका गया है तो या तो सवाल ये था या इसके आसपास कोई सवाल 89.794 89.94 मेटर जो है आइ थिंग ये पूछा गया था कि कितने मीटर भाला फैका गया है ठीक है ये पूछा गया था टोकियो अलमपिक्स में टोकियो गोल्ड मेडल का सवाल, और टोक्यो ओलम्पिक्स वाला, एशियन वाला ठीक है, लगातार आवोड्स तो स्पोर्स के भर-भर के आ रहें, कल भी था और आज भी था, ठीक है, नेक्स्ट आज आज़ेगा, नेक्स्ट सवाल पूछा गया, ओनम फेस्टिवल, ओनम फेस्टिवल I think festival वाले तो question ठीक ठाक आ रहे हैं बहुत अटपटे तो नहीं आ रहे हैं ठीक है एक question I think dimsa आया था dimsa ऐसा कोई सवाल आया था ठीक है एक question यह आया था dimsa dance पूछा गया था अंदरप्रदेश वाला असान है dances ठीक ठाक आ रहे हैं बहुत अटपटे नहीं आ रहे हैं अभी तो मुझे ठीक लग रहे है उसके बाद एक सवाल पूछा गया था अरविंद पारेक रिलेटेड यह कल मैंने करवाया था अरविंद पारेक यह I think मैंने कल करवाया आप लोगों को musical instrument किस से रिलेटेड है यह सवाल पूछा गया था सितार से रिलेटेड है चलिए नेक्स देखे यह लिखते हैं सितार हाँ जी question ठीक लग रहे हैं हाँ के ना question सही लग रहे हैं ना question मुझे ठीक लग यार मैं बहुत जादा मुश्किल नहीं कहा रहा हूँ अभी तक मैं तुम्हें काफी सारे question बता चुका हूँ तो उसके इसाब से तो मेरे को बहुत अजीब नहीं लग रहे हैं आ गया हो next सवाल पूछा गया था कि जैसे यह पूछा कि parliamentary provision हमने कहां से लिया अगला सवाल पूछा गया था vice president का जो provision है वो किस देश से हम लोगों ने adopt किया है adopted from where US से answer दिया हुआ था next आजएगा next पूछा गया था हरी सेना हरी सेना ने कौन सी बुक लिखी है प्रियाग प्रस्थी यह वाला question भी बहुत असान है हरी सेना संस्कृत पॉइट है ठीक है याद करो प्रियाग प्रस्थी शिलालेग भी है जो इन भाई साब ने लिखा हुआ है तो question ठीक है मतलब books and author हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है वहीं से सवाल आ रहा है sir कितना buffer हो रहा है buffer हो रहा है क्या यार मेरे दर भाई बिल्कुल clear है सौरव एक बार internet चेक करो sir क्योंकि मेरे end पे अगर buffering हो जाती है तो मेरे आप एक blink करता है कर sir वो automatically red हो जाता है वो पूरा green है तो यानि clean चल रहा है मेरे दर से ठीक है बाकी लोग बताब buffer हो रहा है क्या buffering हो रहा है yes sir अभी तो easy है बस हमारी shift आते ही tough हो जाता है एक दम सच बात है कि जब तक ऐसा लगता है कि हमारी बारी आती जाएगी जब तक exam tough होता चला जाएगा अचा एक सवाल अब तुम खुद देखना अचा ये सवाल मुझे बहुत बढ़िया लगा था एक सवाल आया था कि ये पूछा गया तक करनाटक की करनाटक के queen of music किसे एक आ जाता है queen of music किसे एक आ जाता है ये question मुझे नया लगा यार ठीक है वैसे इसका answer जो है सुबर्नम स्वामी ये सुबर्मनम ऐसा कुछ दिया हुआ ठीक है लेकिन ये question हम लोगों ने direct नहीं पड़ा हुआ है ये अच्छा सवाल आया हुआ है लेकिन जितने हमने करनाटक में related dancer ये सब पड़े में उन में से लिखा हुआ था एक PDF मैंने देखा था उसके बाद एक सवाल आया था run of catch festival कहा मनाय जाता है run का festival ये तो मुझे लग रहे ठीक है सर हमारा भी simple आये तब ठीक है हाँ आ जाएगा आ जाएगा simple आ जाएगा होसला करके जाते हैं अच्छा ये सवाल मुझे थोड़ा अलग लगा सवाल ये था 1928 से लेकर 1980 तक कुल medal कितने जीतने हमने Olympics में Olympics में कुल कितने medal जीते हैं अब ये वाला सवाल आया तो भई एक तो एर ऐसा क्लास करते हैं एक Olympic की क्लास करी डालते हैं Olympic Nobel Prize ये वाला एक क्लास करी डालते हैं हर पेपर का नहीं ग्रफ़ड़ा बन चुका है कि यहां से कुश्चन आएगा और हमें नहीं आता होगा सही बात है इसको एक बार निम्टाई देते हैं एक दिन बैठ के तुरह काम किया जाए इसके ओपर अच्छा एक आया था कोई wrestling से आया था एटिंग सवाल wrestling championship से कोई सवाल आया था wrestling championship से कोई सवाल आया था जिसमें पूछा गया था 2022 में कौन जीता है ऐसा कोई सवाल आया था तो एनी sports का तो भरा पड़ा आज का पूरा section next सवाल जोग fall भाई कैसे ही सवाल पूछ लेते हैं कई-कई shift के अंदर तो free के नंबर है जोग fall करनाटक के अंदर करनाटक सारवती river इसी को zero sopa इसी को मात्मा गांधी fall यह वाले सवाल आ रहे तो मज़ा ही आ रहा है ठीक है अच्छा भारत का detroit पूछा गया चेन नहीं वो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एक सवाल पूछा गया शिरिलंका का कोई festival पूछा गया था यह sand fly वाला भी हमने काला अजर पहले पढ़ा हुआ है काला अजर यह पहले की pdf में as it is mentioned है ठीक है उसके बाद एक सवाल पूछा गया है जो कल की pdf में था largest producer of magnees कल की pdf उठाओ कितने question मिल रहे है largest producer of magnees अब मैं जब यह paper देख रहा था ना जब मैंने यह paper देखा तो ठीक है यह paper अच्छा एक question economic से था कोई fiscal policy से related कोई सवाल था fiscal policy से related सवाल था ठीक है अब आप लोगों के एक idea लग गया कि बुरा paper क्या है मैंने आपको कितने सारे question करवा दिये ठीक है इनसे तुम्हें बहुत भैतरीन idea लग गया है कि paper आ कैसा रहा है कि paper आ कैसा रहा है paper overall ठीक ठाक आ रहा है अब बात आती है कि हम क्या पड़े जो आगे आने वाली shift के बच्चे है क्योंकि यह चीज तो confirm है कि इनी topic से गूम फिर के सवाल आ रहा है कोई कोई हर shift के अंदर एक दो topic नए आ रहा है लेकिन आ वही रागों फिर के ठीक है चलो बेके करके important topics देखते हैं क्योंकि अपना काम तो topic करने का है न आईए जी सबसे पहला topic आज का पहला topic है musical instrument important person मैं बार-बार कह रहा हूँ आज के वेपर में पूछा गया था कल के वेपर में भी है और next वेपर में भी आएगा देखो सबसे पहले सितार बजाने वाला कौन है रवी भहिया याद करो रवी भहिया सितार बजाते है रवी भहिया सितार ठीक है तबला जो है जाकिर उसेन को दो बहुत शामदार बासुरी बजा लो हरी प्रसाद चोरसिया सरूद का काम करेगा अमजद अली वीना का काम करेगा इ गायतरी बासुरी बजा रहा है रोनू मजुमदार सेहनाई का काम करेगा उस्ताद बिस्मिल्ला ये question important है भाई ठीक है संतूर शिव कुमार शर्मा repeat हो गया ह मिर्दगम ठीक है मनी अयर को याद कर लो important है harmonium भीम सेंजोशी को रटलो very important आगी आईएगा next आता है सारंगी सारंगी है उस्ताद सुल्तान खान important धोलक बजाएंगे भवानी शंकर इसराज बचाएंगे दुर्बा गोश important घाटम याद करना है विकू रुद्र भीना याद रखनी है असद अली खान important इनको छोड़ दो इकतारा को याद कर लेना समराट शाह अब्दुलकरीम important है जलतरंग याद करना है बिकरम घोश ठीक है next topic पे आते हैं अब आते हैं parties party क्या हम लोगों को कह रही है सुनो सबसे पहले आज की paper में सवाल आते हैं इंडियन national congress की स्थापना कब हुई ये हुई किसने स्थापना की A.O. Hume बात खतम चोड़ो उसके बाद question आता है All India Muslim League 1906 में बनी है अगा खान सलीमुला खान दो नाम याद करो चल जाएगा हिंदू मासभा 1915 याद करना है मदन मोहन मालविया एनी बेसेंट इनको मदन मोहन से याद रखो तो भी चलेगा All India Schedule Cast Federation AISCF 1935 गना ही important है भाई ये BRM बेड कर जोगेंदरनाथ छोड़ दो All India Trade Union Congress 1920 इस तरह के सवालों पर तोड़ा जादा ध्यान दो जो बहुत जादा regular नहीं है जैसे ये मासभा, Schedule Cast, Trade Union याद करो CPI, SSC ने ना जाने कितनी बार पूछा गया है MNROI याद रख लीजेगा अगला question देखेगा All India किसान सवा, सारे आज वो सवाल डाली गई है जो तुम्हें याद नहीं है दुबारा देख लो, पहले हमने कौन सा डाला मासभा, Schedule Cast, Tribe, CPI, next आईएगा किसान सवा, 36 याद करो Indian National Army 1942, ये भी recent के बेपर में आता न, किसने फॉण की सुबाश संदर बोस आसान है, RSS, 1925, केशव, बली राम, हेड वेकर, भई बहुत इंपोर्टन है, याद करना है अकाली दल, 1920, अभी थोड़ देर पहले पिछे PDF में आओ, तो तुमने क्या याद किया था Trade Union Congress, अभी क्या याद कर रहे हो, अकाली दल, 1920, बाबु तेजा सिंग Self-Respect Moment, Peri-R Moment, Very-Very Important, 1925, A.V. रामा स्वामी, Peri-R, अभी तुमसे पिछले पेपर में मोपला रिबेल्ट पूचा गया था मोपला रिबेल्ट पूचा गया था, तो इस तरह के सवालों को थोड़ा देख लो, आ गया हो उसके बाद गदर पार्टी, ये भी पहली शिफ्ट के अंदर सवाल था, 1913, सोहन सिंग भकाना, याद रखेंगे All India State People Conference, 1927, ये हमने पढ़ा भी कभी नहीं है, लेकिन याद करना है सवराज पार्टी, 1923, बहुत असान है, मोतिलाल नेरू, सियार दास इंडियन लिबरल पार्टी, 1917, घोट के पी जाना इसको, फॉर्वेड ब्लोक, 1939, वेरी वेरी इंपोर्टेंट, इंडियन नेशनल ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस, 47, याद करो, 120, तुन्हें ट्रेड यूनियन 20 में याद की, 47 में याद करना है ठीक है, अगला टॉपिक देखें, ओल इंडियन फॉर्वेड ब्लोक, 1939 पढ़ लिया, हिंदु मासभा, 1914, जस्टिस पार्टी, 1916, यूनियन मुस्लिम लीग, यह वाला सवाल मैं सच बता रहा हूँ, अगर ये पेपर में आ जाएगा न, 99.999% 1906 कर के आएगा ओल इंडियन मुस्लिम लीग है, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग, 1907 है, अगाखान, मुहमद अली, जिना, अधर्स, यह गजब कोश्चन है बाई, गजब कोश्चन है, चाहे तुम पढ़ो या ना पढ़ो लेकिन एग्जाम में यही से आएगा ठीक है, तो यह वाला पॉइंट आपको याद करना है, यह सारी की सारी, जितनी भी मैंने अभी डिटेल दी हैं तुमें, जितनी भी मैंने अभी यह वाल डिटेल दी हैं, इनको ना तुम शांती से बैठना, और अपने मन के भीतर उतार लेना, रट लेना, याद कर लेना, यहां से question exam में आएगा, 110% आएगा, अगर वो इस lab पे चल रहे हैं न, कि parties पूछ रहे हैं, revolt पूछ रहे हैं, तो देरार high chances जहां से question फस जाए, next topic पे आते हैं, next topic देखते क्या है, इदर आओ, भाई मज़ा आया, मज़ा आया topic के अंदर, कितना शांदार topic तुम्हें करवा द दीजेगा, easy होगा, mark दे दूँगा भाई, दे दूँगा, कल तुमने ही बोला था, मुझे आज ने एक बच्चे की request आई, वच्चा कहा रहा, सर चाहे कम minute के लिए आओ, लेकिन YouTube पे आके important चीज़े बता के जाओ, इससे न, एक तो exam में जब हम जाते हैं, एक हमको topic मिल जा पता है, एक हमको ये पता चल जाता है कि exam में जाने से पहले मोटा मोटा क्या देख जाएं, तो इस PDF को देखके चल जाएं, तो chance ये रहेगा कि शायद exam में आ जाए, तो मैंने का ठीक है भाई, तुम कह रहे हो तो मैं daily जो है, चाहे आदा घंटा आने अपड़े, चाहे एक आता है, और मैं ये मान के चल जाएं, कि जो बच्चा SSC का कोई exam लिख रहे हैं, तो वो वर्डो को पढ़के दूसरा वर्टो पढ़ सकता है, अगर वो वर्डो को समझ के ये नाम भी नहीं पढ़ सकता, तो फिर आप SSC के तयारी छोड़ दो, है ना, सर मैंने ना GS हिंदी म क्या लिखा था, हिंदी में ये लिखा होगा ना, दयानन सर्चती का रियल नेम दयानन सर्चती है, ये लिखा होगा, ऐसे ही होगा, ये मूल संकर होगा वैसे, इन्होंने गल चिपका रखा है, मूल संकर होगा, तो नाम को पढ़ने में तो मुझे लगता कोई अतराज नही होना चाहिए च्यक ow बहें मैं तो ही कि डिया उसको इसा नहीं कि में हिंदी नहीं पडः दसम Actually तक तो सब लोग हिंदी मीडियम से पड़े हैं लेकिन मैंने यार दोनों पड़ी Alzh लाद यहacker दिक्क्त आती नहीं है रहां पर हिंदी इतना भी तगड़ा एक्सपर्ट नहीं हूँ बलब वह वाला बात है हिंगलिश है हिंगलिश ठीक है समझो इसको जरा आज के पेपर में जो सवाल आया था वो तुमसे ये पूछा गया था एक मिन में तुम्हें सवाल भी दिखा दू तो तुम थोड़ा सा याद कर लोगे हमने कुछ मिस कर दिया ठीक है तो ये कोश्चन मैंने PDF में अरेंज कर दिया दूसरा स्वामी विवेकानन जी का रियल नेम है नरिंदर नातधत स्वामी द्यानन सरस्टी का रियल नेम है मूल शंकर ठीक गोपाल कृष्ण घोकले का रियल नेम सेमी है लाला लाजपतराय का सेमी है ओशो भगवान श्री रजनीश तो यहाँ पर नाम याद कर लें रजनीश होगा ठीक है सिस्टर नवेदिता दयान विवेकानी जी साथ इनका नाम है विश्वनात दत्ता यह वाला इंपोरेंट थोड़ा याद कर लेज़ेगा नेक्स्ट अब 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 आज के तीन शिफ्टो कर लेते हैं क्लास के अंदर है 35 हमने यह कहते हैं 35 का अधिनियम आया था तो इसने सबसे पहले यहां पर बोला कि पब्लिक सर्विस कमीशन लेयाओ एमर्जेंसी का प्रोविजन लेयाओ जुडिशरी लेयाओ यार इसमें तो आधी चीज गाया बाबाई सिंगल सिटिजन शिप होना चाहिए ठीक है नहीं बनी बात इसमें सिंगल सिटिजन शिप होना चाहिए rule of law नहीं नहीं ठीक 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 सौरी मैं British पर टक गया था तो 35 के अधिनियम में क्या क्या याद करने है दुबारा याद करते हैं सौरी मैं बताने में गलती रहागी मैं इसको UK समझ के लग गया एक तो emergency provision एक public service commission दो judiciary तीन मामला पहली आगया था judiciary supreme court पहली आगया थी 1935 के act में था 1935 के act में था ठीक है आगया हो US में देखो आज के paper में एक सवाल पूछा था कि सबसे पहले लिकित सविदान कहा मिला था तो answer याद रख लेना UK US में मिला था UK में बाद में US लगाना है आगया आजो राष्टपदी को हटाना है impeachment करना है US से answer लगाएंगे उसके बाद रिवोलो supreme court high court judges ये याद कर लीजेगा भाई important है fundamental rights हर बच्चे को आना चाहिए preamble of constitution ये और आज के paper में सवाल आया था ये वाला ठीक है आगया आते है next आजेगा United Kingdom यहाँ पे था वो पहला rights parliamentary provision एक speaker लोगसभाद दो bicameral तीन अब भी नहीं मिला rule of law चार single citizenship पाँच इनको याद कर लो इनको याद कर लो ठीक है next आते है अब आते हैं रशिया के ओपर USSR fundamental duties एक five year plan economic and political in the preamble मैंने आज एक class लिती उसमें मैंने गलत बता दिया उसमें मैंने शायद Ireland लगा दिया ठीक है मैं कल जाए क्लास में correct करूँगा social economic political याद रखना next आना Australia के अंदर concurrent list सबसे ज़्यादा पुछावे जाने वाला सवाल joint sitting very very important बाकि छोड़ दो जापान से procedure established by law law on visa supreme court function इसको लिखते हैं procedure established by law ये मुझे आदक नहीं procedure established by law Germany fundamental rights emergency में हटाएगा तो जर्मनी बताएगा next आओ Canada से federalism एक residue power दो center state वाला तीन बाकि छोड़ दो Ireland से DPSP वाला एक हम याद कर लेंगे और election of president याद कर लेंगे next आओ France से republic का concept है liberty equality fraternity का concept है छोड़ दो South Africa राज्यसभा के member का election कैसे होगा amendment कैसे होगा बस बहुत है बस बहुत है ठीक है DPSP में कौन से maternity के लिए 42 maternity वाला 42 है next आजओ अब महाजनपद यही तो आज के वेपर में आया था ना क्या था आज के वेपर में कौन साथ इसमें नजर आ रहा है इसमें नजर आ रहा है यह आया था अवंति यह आज के वेपर में आया था जहां पूचा गया था उज्जैन यह सवाल था आज के वेपर में, तो remember करो, मगद का कौन है, राजगीरा है, वज्जी का कौन है, वेशाली है, कोशाला का कौन है, सारावस्ती है, वच्सा का कौन है, कोशंबी है, सुरा सेना का कौन है, मतुरा है, अश्य का कौन सा है, पैठन है, छेदी का कौन सा है, सुक्ति मती है याद करने ना मतलब आपको माजन पर याद करने है very very important आने वाली shift वाले बच्चे जरूर जसे जरूर पढ़े बहुत से भी बहुत जादा important है ठीक है background white देजीगा यह यह white करने में न यह सारा annotation हट जाता है मैं जैसी इसको white करता हूँ सारा annotation हट जाएगा ठीक है annotation सारा साफ हो जाएगा जितना मैं कोशिश कर लूँ वो नहीं आएगा बापस तो देख लो अगर white करने तो white कर लेंगे आज की वेपर में question आया हुआ था तो important days मैंने सारे mention कर दी है repeat करने की जुर्थने आप PDF से उठाके इनको पढ़ लीजेगा PDF से उठाके पढ़ लीजेगा एक एक जो है पर month wise मैंने डाल दिया पूरा साल का डाल दिया मैंने आपको घबराने के बिल्कुल जुर्थ नहीं है कि ये भगवान मेरे साथ क्या होगा कुछ नहीं होगा आपको बस पढ़ना है उठाके ठीक है आज की paper में ये question आया हुआ था ये वाला question आया हुआ था उठाके याद करो उठाके याद करो ठीक है अब बात आती है sports की sports वालन में तुम्हें अलग से करवाओंगा यार मैं पूरा olympic वाला करवाओंगा टापिक इधर आजाओ ये सारा तुम days वाला important पढ़ लेना इनको अच्छे से ठीक है इधर आओ चलो तुमारा sports का भी खतम कर रहा हूँ ये है Tokyo टोकियो गेम्स हुए वो सारा टोकियो वाला यहां पे है देखो हमने का था आज के बेपर में आया था कि टोकियो में हमने कितना goals जीता तो हमने एक ही goals जीता था कौन है नीरज़ भाईा है वेट लिफ्टिंग अंदे मीरा भाई सिल्वर, रवी कुमार दिया सिल्वर, पीवी संदू, ब्रॉंज लोव लीना, ब्रॉंज ठीक है, इधर बजरंग पुनिया ब्रॉंज, होकी के ली मैंस, होकी टीम ब्रॉंज, ये टोक्यो के सारे याद कर लो, अगर टोक्यो रिपीट भी कर देगा, तो हमारे पास कम से कम उप्शन तो रहेगा ठीक है डान्स और लिष्ट में ने दे दिया यार ठीक है, ये लिखा होता, सर कोई लिखता है कि नहीं लिखना है, जस्ट हुमेन कंडिशन तो वर्क अजीब सा है, क्या ये वो भी ठीक है, मेटरनेटी यान ही हुमेन कंडिशन, वो एक ही आर्टिकल के अंदर था 42 के अंदर, चीक है आगे आजो, आज की पेपर में सवाल आया था, जोग जर्ना काँ पर है तो जोग जर्ना करनाटक राज्ये के अंदर, सारावती नदी के उपर है, दुख्द सागर, फॉल, गोवा के अंदर है और मांडोवी रिवर के उपर है उसके बाद, एतरे पिल्ली फॉल जो है, चालुकुंदी रिवर के उपर है, दुख्द मध्या परदेश, नर्मदा रिवर के उपर नोकाली कल में घाले, नोकाली कई रिवर के उपर है ये question exam में आया था, वालाब अभी वाले में नहीं पिछले exam में आया था तमिनलाडु के अंदर काँर रिवर के उपर है बगसु छोड़ दो, सोची पारा, केरला के अंदर, सेलियार रिवर के ओपर है, बाकी छोड़ सकते हैं, नेक्स्ट आएगा, इसमें जो इंपोर्टन में टिक कर दे रहा हूँ, कैम्टी फॉल इंपोर्टन है, नुरांग फॉल इंपोर्टन है, लंग हेसाइं, बेडा गार यह जिन पर टिक की है, वो जादा इंपोर्टन है, लेकिन बाकी भी एक बार रीड कर लीजेगा, मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ, यह PDF बनाने में मेरा बहुत दम जाता है, इस PDF को मुझे बहुत टाइम देना पड़ता है, क्योंकि सारा डाटा एक साथ इखटा करना अनलीजिस होता है, लेकिन अनलीजिस के बाद करें क्या, वो हम लोग करते हैं, तो इस PDF को जितना हो सके उतना सर्कुलेट करो, जितना हो सके बच्चा उतना जादा क्लास अटेंड करो, यह सबसे जादा जरूरी है, समझ रहे हो, है ना, आ गया येगा, अब आते हैं, उसके अब मोपात्रा जो की CGL में आया था, उडिसा से है, कत्थकली का गोपी, कत्थकली याद रखना है, गुरु विपिन सिंग मनीपूरी है, वेम पट्टी चिनन सत्यम याद रखना है, मोहिनी अट्टम याद रखना है, सतारिया, जतिन गो स्वामी, वेरी वेरी इंप इंपॉर्टेंट है, मलब जितने हैं वो बहुत जादा इंपॉर्टेंट है, यामिनी, कृष्ण, मूर्ती, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नेक्स्ट आएगा, उसके बाद आज के पेपर का भी सवाल, ये रहा, ठीक है, वेदानतम, सत्यनायन, सर्मा, ये कुछी पूरी स तुम्हें दे रहा हूँ, छीक है, ये वो टॉपिक है, सारे के सारे, इनी को तसली से पढ़ लो, तो बेडा पार हो जाएगा, तुम्हारा ये जितने में लिखवा रहा हूँ, इनी पे जान फूख दो, लेट हो गया, कोई बात नहीं, यादब जी क्या हो गया, छीक है, त तुम्हें तो free में मिल रहा है, static की book भी purchase करोगे न, तो भी मैं बहुत सारी static की book जो है, देख रहा हूँ आजकल, कि किस में क्या content है, लेकिन ऐसा content मुझे नहीं मिल रहा है, जहां पर मैं एक सारी चीज़े घटा कर लूँ, समझ रहो, तो इन PDF को download करो, अच्छे से पढ़ो ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है, अलग-अलग देशों से होने वाले most important festival, कैसे, बांगलादेश, festival सारी लिख दिये, सरस्वती पूजा है, इदुल फित्तर है, दुर्गा पूजा है, बस ये वाला मुझे एक यात करना, बाकि तुम्हें तुक्का मार दूँग शिलंका के अंदर है, सिनहला है, वेशक है, दिवाली और ठंग-फोंगाल आप थोड़ा से देख लिजेगा, नेक्स्ट आजओ, बुटान के अंदर है, पारो, ये पारो वाले important है, थिमफू वाले important है, बाकि तु चल जाएगा, पुनाखा important है, ठीक है, पाकिस्तान के या बाकि अगर छोड़ दो, नेक्स्ट आएगा, आज के पेपर में एक सवाल आया था, जहां पर ये पूचा गया था, कि मातमा गांधी का पॉलिटिकल गुरू कोन है, ये सवाल हर बच्चे को आता है, तो हमने कहा मातमा गांधी का पॉलिटिकल गुरू गोपाल कृशन गोक एक ही है, गोपाल कृशन गोकले, सरदार बलब भाई पटेल का पॉलिटिकल गुरू मातमा गांधी, एनी बेसेंट का और बिंदो गोश ये हमें नहीं याद रहेगा, अब्बुल कलाम के लिए सिबिली नोमानी, इंपोर्टेंट याद कलो, लाला जी का दादा भाय नहरो जी अगेन वेरी वेरी इंपोर्टेंट, नेक्स्ट आओ, उसके बाद चंदरशेकर आजाद, राम परसाद बिस्मिल देख लेना, रानी लक्ष्मी नाना साहिब इंपोर्टेंट है, बाल गंगा दर्तिलक दादा भाय नहरो जी इंपोर्टेंट, बिपिन चंदरवाल और अब बिन दौ गोष, इंपोर्टेंट, मदर् मोहन मालविया इंपोर्टेंट, दादा भाय नहरो जी, ये वालन थोशेकर डॉटफुल है, लेकिन अगर भालन इनन मिले, तो लगा देना, ठीक है, तो ये निक्रेम वाला टॉपिक हुआ, ये निक्रेम वाला टॉपिक अभी जिन लोगों को अग्जाम है इतना ज़ादा डेप्ट में जाने की जूरत नहीं है जितना ये दे रखा है उसी को तमीज से पढ़ लेंगे तो बात बन जाएगी ठीक है बोलो जी यहां तक सब को समझ में आया क्या था मामला हाँ जी मज़ा आया मैंने अब आप लोगों को आज के पूरे पेपर का एनलिसिस दिया है लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ ये जितना भी एनलिसिस तुम्हें दिया है इसको आपको टेलिग्राम पर बहुत सारी पीडियेव जो है इंपॉर्टन टॉपिक करके मैंने डाली वी है उन पीडियेव को उठाओ और सारी पीडियेव से जो इंपॉर्टन चीजे मैं अब बता रहा हूँ ना उन सब पीडियेव को पढ़ो जैसे मैंने आज डिजीज वारा नहीं करवा है क्योंकि पहले करवा चुका हूँ ठीक है डांस फेस्टिवल ये दुबारा दुबारा दो तीन तीन बार पहली पीडियेव शेयर कर चुका हूँ तो इसलिए जो है मैं उनको बार बार रिपीट नहीं कर रहा ठीक है पीडियेव के लिए मैंने बता दिया आपको इस टेलिगराम चैनल पर जाना है जोईन करो सारी की सारी पीडियेव मिल जाएगी ठीक है जी तुम लोग सेशन को इंजुआए कर पाए हो ठीक है मैं आपके पेड़ बैच ले रहा हूँ अनकेडमी पर 24 फोड़ना है बहुत समय बरबात कर लिया गलत प्लैटफॉर्म में बिलकुल आ जाओ सौरा बिलकुल आ जाओ ठीक है और तुम्हारे जान में ऐसा मैं तुम्हें जैसे जीतू है जीतू कोई मेरा सिरफ You Tube का सब्सक्राइबर नहीं है जीतू मेरा पेड स्टुडेंट होना मेरे पूछना पड़ रहा है ठीक है तो पेड़ बत्चा भी जब मैसे यूट्यूब पड़ रहा तो मैं चीटिंग तो नहीं करा किसी के साथ पेड़ बैची समझ नहीं आता है आपका प्रिंच भाई ऐसा तो मत बोल भाई कौन सा बैची जो समझ नहीं आया ठीक है भाई मैं मैं सच बता रहा हूँ अगर पेड़ बैच में कोई बच्चा में सा लाइव है और अगर वो बच्चा मुसे चार बार भी एक ही प्रॉब्लम पूछ रहा है तो मैं सेशन नहीं बढ़ाता आगे जब तक वो बच्चा यह नहीं कहा दे कि क्लियर हो गया तो शायद ठीक है तो शायद मैं प्रिंस भाई से रिलेट नहीं कर पाया ठीक है मैं नहीं जाता आगे जब तक अगर प्रिंस मेरा सेशन ले रहा होगा और प्रिंस ने कहा देगा उसा टॉपिक क्लियर नहीं है तो मैं आगे मूव नहीं करूँगा ठीक है और यह मेरा तो या तो मैं यह कहूँगा कि डाउट पहले क्लियर करेंगे तब आगे बढ़ेंगे या फिर डाउट दुबारा लेंगे चीक है तो हमेशा ऐसे रहता है अने केट भी पर कैसे बाय करना है आप एक्जामों का कोड यूज करो जब आप बाय करने जातो यूज दा कोड परचेज कर सकते हो या तो अरजुना बैच परचेज करो जो complete foundation बैच है या for mains आप लोग लक्षे बैच परचेज कर सकते हो ये दोनों बैच अलग अलग चीज के लिए बने है foundation बैच आपको target करेगा for next year क्योंकि इसका पूरा schedule जो है मैंने share कर रखा है कि कब को कौन कौन सी बचा हुआ है तो इसका तो मैंने पूरा schedule शेर कर दिया है लक्षे बैच only for mains लेकिन मैं आप लोगो suggestion बता क्या दूंगा कि आप लोग प्लस लो एक तो प्लस बहुत सस्ता पढ़ रहा है आज की date में कुछ 4000 से भी कम का पढ़ रहा है जिसमें आपको कितना दो साल का subscription मिल र जल्दी शुरू कर रहा हूं नहीं आप मेरा भी ले सकते हो चीक है आप सिरो मेरा भी ले सकते हो चीक है आप मेरा वाला बैच ये वाला भी अकेला ले सकते हो और ये भी अकेला ले सकते हो ज़रूरी नहीं कि पूरा पूरा लेना है अगर आप लेना चाहो तो इन दोन में स कोई भी ले सकते हो, individual भी ले सकते हो, क्योंकि मेरा best थोड़ा लंबा रहता है, ये वाला batch भी लगबग कित्ती class है, 160-70 classes है, इस वाले batch में, ठीक है, और इस वाले batch में लगबग 60 plus classes है, तो आप individual लेना चाहो तो ले सकते हो, यहर, अरजुना हो रहे हैं, ठीक है, यह आप लोगों के लिए offer, validity, मजा, यह वो चीज है, मैं एक marathon conduct कर रहा हूँ, coming Sunday, coming Sunday, I am conducting a marathon for quality, अच्छा, एक चीज़ मुझे बताओ, तुम ठीक है, comment section में comment करना, मैं poll भी करूँगा, telegram पे, हम लोग theory कर जाएं, यह question पे जाएं, मुझे ऐसा लगता है कि, exam बड़ा नजदीक है, तो हम लोग question पे जाना चाहिए, theory पढ़ेंगे, तो थोड़ा जादा matter हो जाएगा, ठीक है, sir, आप से relate नहीं कर पाऊगों, कहीं भी आ रहे, जी, तू, thank you, यार, लेकिन ऐसा नहीं है, कर लेगा बच्चार लेगा, ठीक है, तो यह वाला आपको संडे को मिलेगा, और जो पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, subscribe the channel, and join my classes, अच्छा, मैं special class भी लेता हूँ, free पे, ठीक है, ऐसा नहीं है, तो मैं सब चुझ, देखो, YouTube पे तुम्हें free पढ़ा रहा हूँ, daily, special में free पढ़ा रहा हूँ, daily, paid में पढ़ा रहा हूँ, तुम्हारा जहां मन करें, ऐसा नहीं है, कि मैं यहां गंदा पढ़ाऊंगा, बस यहां फॉर्मल्यल्टी करके निकल जाऊंगा, हर जगा पूरी जान लगागे पढ़ाऊंगा, च्छा कहीं भी पढ़ा लो, special में होगा तब भी जान लगाऊंगा, यहां पे होगा तब भी जान लगाऊंगा, paid में होगा तब भी जान लगाऊंगा, एक बार देख लूँगा, क्योंगे मुझे एक बच्चे ने पुछा कि बुक कैसा है, तो एक बार मैं देख लूँगा और एक ना बहुत जल्द में static जी के course लेके होंगा, static वाला मैं खतम करना चाता हूँ, बच्चों के अंतर से डर ठीक है, तो static का बहुत जल्द रहेके होंगा, ये वाला after the means जो होगा, वो static का course आएगा, 110%, ठीक है, धन्यवाद जी, ठीक है, ठीक है, चलो आज का session फिर इतना ही रखते हैं, और सारे बच्चे ने session को like कर दिया करो, और सारे 8 पिशे का time है आज आया करो, बहुत जादा late मत कि आकरो, और इसकी PDF जो है, annotation वाली share कर दूँगा, आज में, after 10 से 15 मिनिट के अंदर अंदर share कर दूँगा, ठीक है, तब तक के लिए bye bye, check care, अपना ध्यान रखो, मन लगा कर पढ़ो, जिनका exam है, इन PDF को उठा के पढ़ना शुरू करो, ठीक है, कल का मैं शायद class नहीं ठीक है, चलो, तो अब आप लोगों से मुलाकात करेंगे, कल special class का link जो टेलीग्राम पे आता है, बाकी सब बच्चे टेलीग्राम सेशन जरूर जोईन करें, जिससे आप सारी PDF का मज़ा ले पाए, ठीक है भाई लोगो, ठीक है, download कर लो, जो उसने download कर लो, ठीक है, download कर लो, फाइदा होगा, मैं तुम्हें सच बता रहूं, फाइदा होगा, एक बार download करके कल class करो, कल कोशिश करूँगा, एक class लो, बारा बजे, अगर नहीं ले पाया तो अलग चीज है, लेकिन कर लो download, ठीक है, चलो, बाबाई, टेक क्यार, जैहिंद, मिलते हैं कल, तब तक के लि